Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं सविता। दोस्तों, इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए B.Ed previous year question paper, जो कि 2021 का पेपर है। ये सारे क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि हमारे एग्जाम के लिए प्रीवियस पेपर क्या मायने रखता है और कितना ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पहले से पता है, बताने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम देखते हैं 2021 का क्वेश्चन पेपर कैसा आया था और कैसे क्वेश्चन हमसे पूछे गए थे। तो दोस्तों, ये जो क्वेश्चन पेपर है ये B.Ed फर्स्ट ईयर का पेपर फर्स्ट का, यानी कि ज्ञान एवं पाठ्यक्रम नॉलेज एंड करिकुलम का ये जो आपका पेपर है, ये पेपर 2021 का है और इस पेपर को करने के लिए आपको तीन घंटे का समय दिया जाता है। ये पेपर आपके 80 नंबर का होता है। 80 नंबर का आपका एक पेपर आपसे लिया जाता है। ये दोस्तों यहाँ पर सेक्शन, तीन सेक्शन आपसे पूछे जाते हैं, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। अब हम जानेंगे एक एक करके सारे सेक्शन के सारे क्वेश्चन को। तो सेक्शन ए की बात करें, सेक्शन ए में आपको 25 शब्दों में अपना आंसर देना होता है और सेक्शन ए में आपको 10 क्वेश्चन करने होते हैं। एक क्वेश्चन के लिए आपको एक मार्क्स मिलता है। अब हम जानेंगे क्वेश्चन कौन-कौन से आए थे। तो 2021 में पहला क्वेश्चन था सेक्शन ए का, जीवन में शिक्षा का क्या स्थान है, विद्या एवं अविद्या में क्या अंतर है। आप अगर इंग्लिश मीडियम के हैं तो आप यहाँ पर इंग्लिश के क्वेश्चन देख सकते हैं। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है, शिक्षा के दर्शन की अवधारणा क्या है, आदर्शवाद के कोई दो उद्देश्य आपको बताने हैं, यथार्थवाद का क्या अर्थ होता है। अगला है समाज शास्त्र की परिभाषा यानी कि डिफाइन सोशियोलॉजी। अगला क्वेश्चन है पाठ्यक्रम के कोई दो सिद्धांत लिखने हैं। आगे देखिए लिखा है संस्कृति को परिभाषित करना है आपको, यानी कि डिफाइन कल्चर। अगला है प्रजातांत्रिक मूल्य का अर्थ क्या होता है। और लास्ट क्वेश्चन है आधुनिकीकरण क्या है, यानी कि डिफाइन मॉडर्नाइजेशन। ये रहे सेक्शन ए के सारे क्वेश्चन। सेक्शन ए में 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर आपको 10 क्वेश्चन दिए गए हैं। साथ ही इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज में यहाँ पर दिया गया है। अब जानेंगे सेक्शन बी में कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे। तो सेक्शन बी में पहले बात करते हैं कि आपको कितने वर्ड्स में आंसर लिखने होते हैं। तो 200 शब्दों में आपका आंसर होगा, 200 शब्दों में आपको यहाँ पर आंसर देना होगा और एक क्वेश्चन के लिए आपको 8 नंबर यहाँ पर दिया जाता है। 5 क्वेश्चन आपको सेक्शन बी में करने होते हैं। क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन है शिक्षा के दर्शन की आवश्यकता का वर्णन करना है और करके दिया गया है, यानी कि दो क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। एक क्वेश्चन के अंदर आपको इनमें से एक क्वेश्चन सॉल्व करना है। अगला है शिक्षा एवं दर्शन के संबंध की विवेचना करना है। अब जानेंगे थर्ड क्वेश्चन क्या है। तो थर्ड क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि सत्यम शिवम सुंदरम की व्याख्या करना है और करके दिया गया है। अगला क्वेश्चन प्रयोजनवादी शिक्षा के उद्देश्यों की विवेचना करना है। अगला क्वेश्चन देखिए, महात्मा गांधी के अनुसार शिक्षण विधि कैसी होनी चाहिए और करके दिया है आधुनिक शिक्षा पर वेदांत दर्शन का क्या प्रभाव है।
अगला देखिए, बौद्ध दर्शन में ईश्वर और आत्मा के विषय में क्या कहा गया है। और करके दिया है, सामाजिक परिवर्तन के विकास में शिक्षक की भूमिका का वर्णन करना है। अगला है जो कि लास्ट क्वेश्चन है सेक्शन बी का, आधुनिकीकरण के मुख्य उद्देश्य क्या हैं। और करके दिया है, भारतीय संस्कृति के विकास की आपको विवेचना करनी है। तो ये क्वेश्चन रहे सेक्शन बी के, जो कि आपको पांच क्वेश्चन यहाँ पर करने हैं। सारे क्वेश्चन में आपको और करके एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन दिया जाता है। अब बात करेंगे सेक्शन सी की, जिसमें आपको सिर्फ दो क्वेश्चन करने होते हैं, लेकिन एक क्वेश्चन के लिए आपको यहाँ पर पंद्रह नंबर दिए जाते हैं। ये क्वेश्चन आपको इसका आंसर 500 शब्दों में लिखना है, यहाँ पर देख लीजिएगा। अब जानेंगे क्वेश्चन कौन-कौन से आए थे 2021 में। तो शिक्षा के समाजशास्त्र की क्या आवश्यकता है, समाजशास्त्र एवं शिक्षा में संबंध का वर्णन करना है। अगला क्वेश्चन है, समाजीकरण की प्रक्रिया में एक परिवार की भूमिका का वर्णन कीजिए। अगला देखिए, प्रकृतिवाद के अनुसार पाठ्यक्रम एवं शिक्षण विधियां क्या होनी चाहिए। अगला है जो कि लास्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के उद्देश्यों एवं पाठ्यक्रम के बीच संबंध का वर्णन करना है। आप यहाँ पर इंग्लिश में देख लीजिएगा अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं। दोस्तों ये सेक्शन सी में आपको चार क्वेश्चन दिए गए हैं, लेकिन आपको सिर्फ दो क्वेश्चन इनमें से करने हैं। तो दोस्तों ये रहा आज का एक क्वेश्चन पेपर, जो कि B.Ed 1st year का पेपर फर्स्ट क्वेश्चन पेपर था। कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही सारे सब्जेक्ट के question paper, previous year paper आप चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा। हम आपको सारे सब्जेक्ट के प्रीवियस, प्रीवियस पेपर प्रोवाइड करवा देंगे, वो भी 2021 के। तो आपको बैक पेपर में काफ़ी हेल्प करेंगे ये सारे क्वेश्चन। अगर वीडियो पसंद आई तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।